CAC में एक बहुती बड़ी सर्विस है जिसका नाम है CAC Academy ये सर्विस को अगर आप यूज करते हैं तो आप काफी सरी ऐसी लोग को help कर सकते हो computer का course अगर वो कराते हैं तो बहुती कम price में होता है और बहुत सरे समय में ऐसा होता है कि CAC आपको offer देता है basic computer course कराने के लिए आपको 300-400 रुपे मिलता है जो कि आप student से ले सकते हो market का जो price है वो customer आपको देगा लेकिन आपके wallet से एक भी रुपेर नहीं कर देगा ये आपका offer होता है लेकिन ये सब कुछ आपको तब करना है जब आपके पास already CAC academy का service अगर आप use करेंगे तो इसके लिए आपको सबसे पहले CAC academy में registration करना होता है registration करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी CAC dashboard में आ जा रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर search पर click करना है और आपको यहाँ पर लिखना है CSC academy इसके बद एंटर तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर basic computer course CSC academy बोलकि एक service है education का तो यहाँ पर आपको clicker का एक link बिलेगा बस आपको यहाँ पर click कर देना है इसके बद आपके समने काफी सरा menu मिलेगा तो यहाँ पर देखिए login है साथ में नीचे देखिए center है student है जो भी student का आप यहाँ पर admission कराओगे वो student यहाँ पर click करके अपना ID password जो आप provide करोगे उसके जरीए login कर सकता है लेकिन अगर आपको अपने लिए खुद करना है center तो यहाँ पर देखिए center है आप यहाँ पर click करेंगे इसके बाद connect with digital जिवाब पर click करेंगे इसके बाद yes आपको यहाँ पर एक form मिलेगा आपका CACID फिल रहेगा आपका नाम डालना है आपका mobile number डालना है email id डालना है आपका state को इस तरीकी से choose करना है district को choose करना है इसके बाद अपना full address लिखने के बाद submit पर click करेंगे इसके बाद आपके सामने यह screen आजाएगा जहाँ पर अपना username और password रहेगा आपका username आपका CACID ही होगा और आपका password आपका mobile number ही है इसके बाद connect with digital swap पर click करेंगे अभी हमारे सामने आजाएगा हमारा dashboard यह हमारा dashboard हो जाएगा यहाँ पर देखिए ओपन हो रहा है तो इसे हम close कर लेते हैं तो अभी जो भी student को अगर आप यहाँ पर enroll करना चाहते हो तो यहाँ पर BCC basic computer course के अंदर यहाँ पर click करके add student पर click करके student का नाम father name, mother name, date of birth, gender, qualification, category, state, district, address, pin, phone number, email id, photo देने की बाद पे नाव पर click करेंगे तो अभी के लिजैसे की कुछ time में ऐसा होता है कि आपको कुछ pay नहीं करना होता है आपको एक भी रुपय पे नहीं करना होता है लेकिन कुछ time में आपको कुछ pay करना होगा जो कि आप customer से भी charge कर सकते हो 4-500 प्या अपनी हिसाब से जो कि आपको market के rate के हिसाब से आप charge कर सक सकते हैं एक बार आपका CSC Academy में रेजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो आप काफी सरा सर्विस को यहां पर यूज़ कर सकते हैं i hope कि आपको ये video अच्ञ लगा होगा अगर आपको अच्छ लगा तो पलिज वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों के साल से अकरिए आपके मन में कोई भी डाउट है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करिए और अभी तक आपने हम Instagram में फोलो नहीं किया तो नीचे लिंक है जागे फोलो कर सकते हैं